फ्रेंड्स सबसे पहरे आपको नए साल की बहुत-बहुत बदाई फ्रेंड्स आशा करता हूँ नए साल आपका मंगल में हो और आपको स्टॉक मार्केट से बहुत सारा मुनाफ़ा मिले और आपका इन्वेस्टमेंट आपको अच्छी तरसे फले इसके साथ में ही आज हम Yes Bank के उपर एक वीडियो स्टार्ट करते हैं आज की इस वीडियो में Yes Bank से रिलेटिंग बहुत ही सांदार नियूज निकल कर आई है जिसको हम पूरा डिस्कस करेंगे और जानने की कोशिस करेंगे इसे Yes Bank और इसके स्टॉक पे क्या फाइदा हो सकता है साथ में Yes Bank की सबसे बड़ी कमजोरी क्या है Yes Bank में सबसे बड़ी तकलिप क्या है वो भी जानने की कोशिस करेंगे और उसका निवारन क्या है वो सारा आपको पता चल जाएगा प्लस साथ में Yes Bank का Short Term और Mid Term का Target क्या बंद रहा है वो भी जानने की कोशिस करेंगे लेकिन उसे पहले अगर आप पहली बार मेरे चैनल पर आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए एक बेल आइकोन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बनाओ पहला नोटिपिकेशन आपको मिले वीडियो पसन आए तो लाइक से जुरू कीजिए चलो फ्रेंट्स वीडियो स्टार्ट करते हैं मैं हूँ आपका दोस्त एस्बी दवे और मेरे चैनल उनलाइन कभाई में आपका बहुत बहुत सबागत है फ्रेंट्स दिवाली को मोहरत ट्रेडिंग में एक घंटे के लिए ट्रेडिंग हुई थी और जिसमें यस बैंक के अंदर भी अच्छी खासी वॉल्यूम देखने को मिली थी और 14.57 पत करीब 1.53 परसेंट अपर क्लोजिंग दिए और यह जो क्लोजिंग है यह लगातार आटवे दिन इसकी पॉजिटिव क्लोजिंग हुई है यह बहुत अच्छी बात है यस बैंक के लिए यस बैंक में लगातार positive closing आ रही है भले ही दिन में उसमें profit booking होती है price थोड़ी नीचे जाती है लेकिन उसके बाद में उसकी जो closing है वो positive आ रही है ये सबसे बड़ी अच्छी बात है और एक तरपार upper circuit नहीं लग रहा है ये भी बहुत अच्छी बात है क्योंकि कई बार ये होता है अपर circuit लगने की वज़े से उसमें एक तरपा upper circuit लगता है कारूबार नहीं होता है और फिर उसमें सिदा lower circuit लगना शुरू हो जाता है तो फिलाल ये जो problem है yes bank में नहीं है yes bank में regular trading हो रही है और इसकी वज़े से जिसको profit book करना है जिसको अपने share को sell करना वो कर रहा है और जिसको buy करना है वो भी buy कर रहा है तो इसके लिए एक healthy trading हो रही है और यही yes bank के लिए एक मजबूती दिखा रही है friends लेकिन साथ में हम आज एक बात करेंगे एक news की जो एक news yes bank से relating है उसको आज हम discuss करेंगे friends आपको पता ही है yes bank के पुराने जो promoter थे राडा कपूर उन्होंने अपने नीजी स्वार्थ के लिए yes bank का पुरा भटा बिटा दिया था उन्होंने ऐसे से लोगों को करजा बाटा था जहां से recovery की कोई संभाव ना दी थी और उन्होंने yes bank को पूरी तरसे डूबा दिया था और सिर्फ अपने खुद के थोड़े से फाइदे के लिए और इसी तरसे उन्होंने 3700 क्रोट का लॉन दिया था DHFL को DHFL उस समय बिल्कुल डूपने की कगार को थी फिर भी उन्होंने उसको लॉन दिया था और वो लॉन डूप गया था क्योंकि DHFL भी दिवालिया हो चुकी थी तो अब DHFL की जो पूरा portfolio है उसकी निलामे की प्रक्रिया चल रही है उनकी property को बेचा जाएगा और उससे जो पैसे आएगे वो सारे के सारे जो उनके देंदार है उनको पाटे जाएगे तो टोटल DHFL के उपर करीब बेंकों का 95,000 करोड का करजा है उसमें से 3,700 करोड का जो है यस बेंक का भी करजा है तो अब ये जो निलामे की प्रक्रिया शुरू हुई है इसमें अमेरिका की कंपनी ओक्ट्री ने 33,000 करोड की बोली लगाई हुई है और अब जो नियूज निकल कराई है बड़ी वाली कि अदारी ने भी इच्छा जाहिर की है DHFL के पूरे पोर्टफोलियो को खरीदने की अदारी ने कहा है कि हम ये पूरा पोर्टफोलियो खरीदना चाहते है यानि ये जो DHFL की जो बोली लगाई हुई है उससे ज़्यादा बोली लगाखे यानि 200 से 300 क्रोड रुपे और बड़ाखे अदारी ग्रूप इसको खरीदना चाहता है DHFL की पूरी की पूरी पूरी पूर्टफोलियो को अदारी ग्रूप ने Committee of Creditors यानि COC को लेटर लिखकर कहा है कि हम बोली लगाना चाहते है इसमें पूर्टफोलियो खरीदने के लिए अभी फिलाल DHFL के 3000 के छोटे से पूर्टफोलियो में बोली लगाई हुए अदारी ग्रूप की लेकिन अदारी ग्रूप पूरे के पूर्टफोलियो को खरीदना चाहता है लेकिन सामने प्रमोटर जो है DHFL के कपिल वादवान उन्होंने भी RBI की तरह से जो अपॉइंट किये हुए एड्मिस्ट्रेटर है R. Subramaniam उनको लेटर लिखा है और कहा है कि ये जो बोली लगाई जारी है बहुत ही कम है 33,000 जबकि हमारी पूरी प्रॉपर्टी की जो वैल्यू है वो करीब 93,000 करोड है तो 93,000 करोड के सामने ये जो बोली लगाई जारी है ये बहुत ही कम है इसको बढ़ाने की ज़रूत है तो अगर जो उनकी जो प्रॉपर्टी है 93,000 करोड के उनकी सारी प्रॉपर्टी है और बैंकों का करजा है 95,000 करोड का अगर वो सारी की सारी प्रॉपर्टी उस वैल्यू में बिगती है तो सभी बैंकों को अच्छे से उनकी सारी की सारी जो कर्ज है वो मिल सकता है पैसे मिल सकते हैं लेकिन अगर जो बोली अभी लग रही है उस हिसाब से अगर ये फाइनल होती है डील तो कम से कम बैंकों को 60% राइट आप करना पड़ेगा तो इसलिए वो चाते हैं कि इतना लॉस हो जाएगा इसकी बोली बात है कम से कम यस बैंक लिए पॉजिटीव न्यूज है क्योंकि इसकी वज़़े से यस बैंके जो डूबे हुए पैसे है वो रिकवरी होने की संबावना बनती है क्योंकि यस बैंकी जो सबसे बड़ी कमजोरी है वो है उसका डूबा हुआ कर्ज यानि NPA उसी की रिकवर की बात करते यस बैंक की जो अब ट्रेडिंग जो चल रही है वो हो गई है 14.57 यानि करीब 15 रुपीज के आसपास इसकी ट्रेडिंग आ चुकी है और अगर ये Tuesday के दिन ये 15 के उपर अगर खुलता है तो आप समझ लिजिए इसमें एक नई तेजी की संबावना बन जाएग आगी कि फिर ये ट्रेड़ करेगा 15 से उपर तो फिर ये short term में ये 17 दँदग जा सकता है ये आज़ फ्रेंट अगर ये 15 के उपर आ गया तो फिर ये 17 दग आराम से जा सकता है इसका जो mid term target दिक रहा है फ्रiénस वो है 23 का जो आराम से दो से 3 महीने में अचीव कर सकता है ये share तो आपको गर investment करना है तो इस लेवल पे आप आरा में से investment कर सकते हैं लेकिन friends कोई भी investment करने से पहले अपने financial advisors एक बार एड़ाज ले ले या अपना खुद का research करें क्योंकि मैंने वीडियो आपके educational purpose के लिए ही बनाया है